प्रुप्ति कदम बिग टिवी मराथी वलतिया प्ले सर्वांचा स्वागत आपन पहाता हाद बिग टिवी मराथी मी तुप्ति कदम पावी अच्छा ठर घरा मोरी करें के जिवाल साब आगे बलो विवंडी के जनता को विंती की हाथ कुपर खड़े करके तालियों से किस दिवाल साब का स्थक्मल करें हालो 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 भारत मतागी इंकलाब इंकलाब वंदे वंदे मंच पे मौजूद देश के बहुती सीनियर नेता और महराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री शरत पवार साब सुप्रिया सुलेताई मंच पे मौजूद इंडिया गटवंदन के सभी नेतागन और यहां पे इतनी भारी संख्या में आई हुए मेरे सभी प्यारे बहनों भाईयों माताओं बुजुर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार सब को मेरा प्रणाम दोस्तों मैं दिल्ली से आया हूँ आप लोगों के सामने जोली फेला के इस देश को बचाने की भीख मांगने के लिए अभी थोड़े दिन पहले इन्होंने मुझे जेल से झोड़ा है मोधि जी ने गिरफ्तार कर लिया था थोड़े दिन पहले एक छूटे केस में जेल से सीधा यहीं आ रहा हूँ अपने लिए वोट मांगने नहीं आ रहा देश को बचाने की भीक मांगने के लिए आ rank अ कि सुप्रीम कोट का धन्यवाद करना चाहता हूं मुझे उमीद नहीं थी मैं इतनी जल्दी छूट जाऊंगा इज शुप्रीम कोट ने कि यह करिश्मा था चमतकार था उपर वाले का चमतकार था जो जो लोग उपर वाले पर यखीन रखते हैं भगवान को मानते हैं मैं तो मानता हूं यह भगवान के किसी चमतकार से कम नहीं था कि अचानक एक दिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा केजरिवाल को 21 दिन की मौलत दे रहे हैं जाओ और जाके चुनाव परचार करो मैं दिल्ली में एक दिन रोडशो कर रहा था निकलने के बाद तो एक महिला कहती है सर आपको भगवान ने बेजा 21 दिन के अंदर बीजेपी की ऐसी तैसी करने के लिए तो मैंने भी ठान ली है यह 21 दिन मैं सोंगा नहीं 24 घंटे एक एक पल एक एक सेकिंड पूरे देश में घूम घूम के घूम घूम के देश को बचाने का काम करूंगा और उनको निकालने का प्रयास करूंगा लोगों को जगाने का काम करूंगा इन्होंने मेरे को जेल भेज दिया मैं मन में सोच रहा था मेरा कसूर क्या है मेरे को क्यों जेल भेजा मैं छोटा सा आदमी हूं मेरी छोटी सी पार्टी है दो राज्यों में हमारी सरकार है दिली में पंजाब में यह तो बहुत ताकतवर लोग हैं इनके पास तो इतनी सत्ता इतना पैसा है फिर मेरे को जेल क्यों भेजा मेरे को जेल इसलिए भेजा क्योंकि दिल्ली के अंदर मैंने गरीबों के बच्चों की शिक्षा का इंतजाम किया मेरे को जेल इसलिए भेजा क्योंकि दिल्ली के अंदर मैंने गरीबों के सरकारी स्कूलों को शामदार बना दिया मोदी जी उसको रोकना चाहते हैं मोदी जी नहीं चाहते है कि गरीब हो के बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले मैं कहना चाहता हूं मोदी जी मैंने दिल्ली में 500 स्कूल बनाए अब 5000 बनाओ पचास अजार स्कूल बनाओ देश में तब आपका बड़ पन है केज्री वाल ने 500 श्कूल बनाए आप उसको जेल मे डाल के स्कूल बंद करा दो यह थो चोटी सोच है कि इसए चोटी मांस इखता है मेरे को जैल में क्यों भेजया मैरे को जैल में इसलिए बेजया मैंने दिल्ली के अंदर सेहांदार सरकारी अस्पारा बना दिये सानदार महला क्लिनिक बना दिये सबका इलाज मुफ्त कर दिया दिल्ली में धाई करोड़ लोग रहते हैं अमीरों चाहे गरीबों शब को सब को शांदार इलाज मिलता है सारी दवाईयां फ्री सारी टेस्ट प्री मोदी जी इसको रोकना चाहते है मोदी जी नी माद चाहते कि गरीबों को अच्छा इलाज मिले आपका बढ़पन तो है मैंने 500 महला क्लिनिक खोले आप 5 लाक हर गाओं में महला क्लिनिक खोलो ना केजरी वाल को पकड़ के जेल में डालो महला क्लिनिक बंद कर दो यह तो फीर कर दी छोटी ब्यमारी हो चाहिए बड़ी बामारी हो सबको फ्रेड मृती है लेकिन जब मैं ज evaluate कि पंदरा दिन तक इनों ने जियल के बंद कर दी कि भुर जुब युदे हुए यूद ले तावन यूनिट इंसुल ने ंल मैं जब मैं जेल गया पंदरा दिन तक इन्होंने मेरे को इंसुलिन का इंजेक्शन नहीं लिया मैं कहता रहा मेरी 300 शुगर साड़े 300 शुगर हो अगर कई दिन तक लगातार ज्यादा शुगर रहे तो किड़नी खराब हो जाती है लिवर खराब हो जाता है मुझे नहीं पता यह मेरे साथ क्या करना चाहते थे लेकिन इतिहास गवाह ऐसे बहुत किस्से हुए हैं जब विपक्षी लोगों को विरोधियों को जेल में डालको उनको शारीरिक तोर पे खतम कर दिया गया मुझे नहीं पता यह मेरे साथ क्या करना चाहते यह मेरे को इसल तो ररश्यय का राश्ट्रपती पुतिन है आप जानते होंगे पुतिन ने जतने विपक्षी नेता थे या तो सब को जेल में डाल दिया या उनको मरवा दिया और फिर चुनाव करवाए पुतिन को 87% वोट मिले बांगला देश के अंदर अभी थोड़े दिन पहले चुनाव हुए सारे विपक्षी निताओं को जेल में डाल दिया और चुनाव करके शेक हसीना जीत गए पाकिस्तान के अंदर अभी चुनाव हुए इम्रान खान जो वहां के सबसे बड़े निताओं को जेल में डाल दिया उनकी पार्टी को तैसनेस कर दिया उनका सिंबल छीन लिया और फिर मौदी जी न कुछ अदर भारत के अंदर करना चाहते हैं एक ताइम ऐसा था जब पाकिस्तान और बंगलादेश हमसे सीखा करते थे आज मोदी जी बंगलादेश और प्किस्तान से सीख रहे हैं कर अब कर दिल्ली में जीत जाऊंगा फिर भी टीटने जा einem को जेल में रख लेके तब भी हाडाते हैं हम उठीजी इन्होंने मिर को गिुरतार कर लिया मंशिस्टी साइज मुपुन। को गिरीफ टार कर करना चाहते हैं शिव सора को चोरी कर लिए जो अभी संझे सिंह ने का शिव से के दोगणेस कर दिए के दोगटे कर दिए मंतादीदी कितने मंन्टृ ओन्ट को गिरफतार कर लिया स्टैलिन के कितने मंत्रियों को गिरफते हैं ऐसे चुनाव लड़ों के और जीतों के यह तो कायर आदमी करता है कायर है मोदी जी अरे बहादूरों तो आख में आख मिला के चुनाव लड़ों ना सीरे सीना चोड़ा करके चुनाव लड़के दिखाऊ यह तो कायरों की निश जाता हूं कि 2014 में जब मोदी जी आये थे उन्होंने एक रूल बनाया था उन्होंने रूल बनाया था कि बीजेपी में जो भी नेता 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा यह रूल बनाके उन्होंने अडवानी जी को रिटायर कर दिया मुरली मनोर जोशी जी को रिटायर कर दिया अगले साल 17 सितंबर को मोदी जी 75 साल के हो रहे हैं तो जाहिर तॉर पर मोदी जी भी रिटायर होंगे अपना रूल बनाया उन्होंने तो अपने ऊपर तो लागू करेंगे वो जब मैंने यह बोला थोड़े दिन पहले पता नहीं आपने देखा कि नहीं देखा मैंने थोड़े दिन पहले बोला कि अगली साल मोधी जी रिटायर होंगे और हमित शाह को प्रधानमंत्री रिटायर नहीं होंगे नहीं नहीं मोधी जी रिटायर नहीं होंगे मोधी जी नहीं नहीं बोला कि मैं रिटायर नहीं होंगा मोधी जी रिटायर होंगे और अमित शाह को बनाएंगे प्रधानमंत्री तो इस साल जो वो वोट मांग रहे हैं मोधी जी वो अपने लिए पोच के जाना जब वोट डालने जाओ मोदी के लिए वोट नहीं पड़ रहा है अंख बंद करके जितने बीजेपी वाले हैं जब बटन दबाओ आंख बंद कर लेना अमिट शा की तस्वीर लेके आना कि अमिट शा को बनाना है क्या प्रद्धान मंत्री तो अमिट शा के लिए वोट मांग रहे हैं और इस सिलसले में जितने रुकावटे थी देवेंदर फड़नवीस को पैदल कर दिया इन्होंने शिवराज सिंग चुहान की राजनीती खतम कर दी रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी वसंद्रा जितने नेता थे सब को खतम कर दि यह एक इनेता बचा है योगी अधित्यनाथ दो महिने के अंदर उसको अटाने जा रहे हैं योगी अधित्यनाथ अब उत्तरप्रदेश के CM नहीं रहेंगे जब मैंने ऐसा बोला एक भी नेता योगी जी के समर्थन में नहीं आया भीजेपी के किसी नहीं का कि नहीं इंही के लिए बोल रहूं। मेरे को गाली देने से क्या होगा अपने वालों को सलट लो अपनी बीजेपी को सलट लो दोस्तों एक करके यह सारे निताओं को खतम कर रहे हैं और मैं आपको चतावनी देना चाहता हूं कि अगर इस चुनाओं में चार जून को बीजेपी जीत गई वैसे तो जीत नहीं रही है अगर जीत गई तो मैं आपको बता रहा हूं कि सुप्रिया सुले भी जेल में होगे विजेल में और अधित्त ठाकरे भी जेल में होगे तो हमें मेहनत करनी पड़ेगी थोड़े दिन रह गए किसी भी हालत में हमें बीजेपी को जीतने नहीं देना है और जिस तरह की गालियां दे रहे हैं प्रधान मंत्री जी उन्होंने शरत पवार साब को का भटक्ती आत् कि यह कोई इतने सीनियर आदमें चुरासी साल के बुजूरग हैं जिए 54 साल कें दस साल सीनियर है उन से ऐसे किसी बुजूरग को कहिना ठीक है क्या प्रधान मंतरी को ऐसी भाशा अच्छी लगती है उनको कहते है नकली शिवसे नकली संतान यह अच्छी लगती है यह तो यहां के बाले मामा उनको रिकॉर्ड जीत आप लोगों को दिल्वानी है ज्यादा से ज्यादा वोट दे के बटन दबा के उनका आप उनको वोट देना, रिकॉर्ड और वार्रण से उनको जिताना लेकिन मैं मैं आज महराश्टर में उनके लिए तो वोट मांगी रहा हूं मैं महराश्टर में आज आया हूं पूरे इंडिया गठ बंदन के लिए वोट मांगने के लिए NCP का चुनाव चिन ये तुतारी तुतारी बजाने वाला आदमी है इसका खूब प्रचार करना है मैंने सोशल मीडिया पर एक आदमी को देखा था मैं बहुत चिन्तित हो गया उसको देखके वो आदमी कह रहा था जब वोट दे के बाहर निकला उससे किसी मीडिया वाले ने पूछा किसको वोट दिया बोला शरत बवार को बोलो क्या निशान बोला घड़ी यह कंफ्यूजन है कुछ लोगों के अंदर आपको प्रचार करना है अपनी गली में अपने गाहों में अपने महले में सब को बोल देना कि असली वाली NCP शरत बवार वाली NCP को चुनावचन अप घड़ी नहीं है घड़ी पे मत दाल देना असली वाली NCP को है तुटारी वाला आदमी तुटारी वाले आदमी को वोट डालना है और ज्यादा से ज्यादा वोट दे के मामा को चिताना है मैं मैं 21 दिन के लिए बाहर आया हूँ दो तारिक को मुझे जेल वापस जाना है चार तारिक को नतीजे आएंगे मैं जेल की से नतीजे देख रहा हूँगा टीवी पे पिछली बार महराष्ट्र की 48 सीट में से 42 एंडिये गठवंदन को मोधी जी के गठवंदन को मिली दी इस बार 48 में से 42 इंडिया गठवंदन को मिलने चाहिए अगर आप लोगों ने 48 में से 42 सीट इंडिया का ड़बंदन को दी मुझे जेल के अंदर बड़ा सकून मिलेगा और मुझे लगेगा आज महराश्ट राना मेरा सार्थक हो गया आप लोगों ने अज इतना प्यार इतनी मौबत दी इसके लिए आप सब लोगों का बहुत-बह के लिए के लिए आप सब लोग बेकरा रहे हिंदुस्तान के सुपुत्र महराश्ट के भूत-पूर्यों मुख्यमंत्री हमारे दिलों की धड़कन सनमानिय शर्चंद्रपावाट साहब